पृष्ठ संख्या एक सौ तिहत्तर।
भारत मेरे सम्मान का सबसे महान शब्द जहाँ कहीं भी प्रयोग किया जाए, बाकी सभी शब्द अर्थहीन हो जाते हैं।
बीच का रास्ता नहीं होता। पाश।
मूल नाम,
अवतार सिंह संधू।
जन्म,
1950 तलवंडी सलेम गाँव, जिला जालंधर, पंजाब।
प्रमुख रचनाएँ,
लौह कथा, उड़दें बाजा मगर, साडे समिया विच, लड़ेंगे साथी, पंजाबी में बीच का रास्ता नहीं होता। लहू है कि तब भी गाता है, हिंदी अनुवाद।
मृत्यु।
सन 1988 पाश समकालीन पंजाबी साहित्य के महत्वपूर्ण कवि माने जाते हैं। मध्यवर्गीय किसान परिवार में जन्मे पाश की शिक्षा अनियमित ढंग से स्नातक तक हुई। पाश जन आंदोलनों से जुड़े रहे और विद्रोही कविता का नया सौंदर्य विधान विकसित कर उसे तीखा किंतु सृजनात्मक तेवर दिया। पाश की कविताएँ विचार और भाव के सुंदर संयोजन से बनी गहरी राजनीतिक कविताएँ हैं, जिनमें लोक संस्कृति और परंपरा का गहरा बोध मिलता है। पाश जन सामान्य की घटनाओं पर आउटसाइडर की तरह प्रतिक्रिया व्यक्त नहीं करते, बल्कि इनकी कविताओं में वह व्यथा, निराशा और गुस्सा नज़र आता है, जो गहरी संपृक्तता के बगैर संभव ही नहीं है। पृष्ठ संख्या एक सौ चौहत्तर। पाश ने जनचेतना फैलाने के लिए अनेक साहित्यिक, सांस्कृतिक कार्यक्रमों का आयोजन किया और सियाड़, हेमज्योति, हॉक, एनटी 47 आदि पत्रिकाओं का संपादन किया। कुछ समय तक अमेरिका में रहे। यह कविता दिनों दिन अधिकाधिक नृशंस और क्रूर होती जा रही दुनिया की विद्रुपताओं के चित्रण के साथ उस खौफनाक स्थिति की ओर इशारा करती है, जहाँ प्रतिकूलताओं से जूझने के संकल्प क्षीण पड़ते जा रहे हैं। पथराई आँखों सी तटस्थता से कवि की असहमति है। कवि इस प्रतिकूलता की तरफ़ विशेष संकेत करता है, जहाँ आत्मा के सवाल बेमानी हो जाते हैं। जड़ स्थितियों को बदलने की प्यास के मर जाने और बेहतर भविष्य के सपनों के गुम हो जाने को कवि सबसे खतरनाक स्थिति मानता है। 1988 में खालिस्तानियों के हाथों मारे गए और देश की आवाम के लिए शहीद हो गए।